ओ गाइयां चुग कर आइयां वे, मोहे कित्थे गया चरगाहा। मतलब जो लोग गाइयाँ चरवाते थे, मैं आपको बताऊं कि कई लोगों को समझ में नहीं आएगा, जो एक चरगाहा होता है उसके साथ जो घूमता है उन्हीं के साथ साथ, तो उसी के लिए ये गाना था। तो ये भगवान कृष्ण के लिए भी ये बनाया गया था। ओ गाइयां चुग कर आइयां वे, मोहे कित्थे गया चरवाहा, दुद्ध मक्खन दियां चोरियां करदा।
आप देख रहे हैं news sehar India और मैं हूं अरफाज़ अहमद डैंग। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारे जम्मू कश्मीर में टैलेंट की कोई कमी नहीं है और वैसे ही टैलेंटेड शख्स से हम आपको मिलवाने जा रहे हैं जो एक पत्रकार हैं। आपने इनको कभी ना कभी जो है ज़रूर देखा होगा, ऑन स्क्रीन भी रहते हैं, स्क्रीन के पीछे भी रहते हैं और एक टैलेंट इनमें बहुत ज़्यादा है और इस पत्रकारिता से पहले का है। ये आर्टिस्ट भी हैं और singer भी हैं और इनसे हम मिलवाने जा रहे हैं। रुपेश जी हैं हमारे साथ हैं, हमारे कुलीग हैं। सर, ये आज मैंने आपका नया अवतार देखा है, ये कब से आपको शौक़ पड़ा है? आपकी एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल भी हो रही है जिसमें आप सिंगिंग करते हुए पाए गए हैं और हमने भी चाहा कि हम भी अपने ज़रिए आपको जो है लोगों तक पहुंचाएं, तो ये एक शौक़ कब से पड़ा आपको?
अरफाज जी, सबसे पहले मैं आपका स्वागत करता हूं और वेलकम कर, आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे उस काबिल समझा और मुझे अपने चैनल के माध्यम से जो मेरे अंदर हुनर है या टैलेंट है, जो भी मैं कहूँगा कि आपने उसे बाहर निकालने की कोशिश की है। हालांकि कुछ कुछ देर पहले, क्योंकि मैं आपको बताऊं कि एक एक दिन मैं पार्क में गुनगुना रहा गाना, कोई ऐसा माहौल होता है वहाँ पर मैं गाना गा रहा था, तो हमारे सहयोगी थे एक पत्रकार, तो उन्होंने मुझे देखा वहाँ पे गाते हुए, तो उन्होंने मुझसे यही सवाल किया, रुपेश जी आप तो बड़ा अच्छा गाते हो, ये है वो। फिर आपको पता है कि जब बात चलती है, फिर मैंने उनको बताया कि मैंने तब से नाटक किए हैं, काफ़ी सारे प्रोग्राम किए हैं मैंने बड़ी जगहों पे, शिमला में, हिमाचल में, पुणे में, रेड क्रॉस की तरफ से, कई सारी संस्थाओं की तरफ से अवार्ड्स भी लिए हैं और काफ़ी सारे फर्स्ट अवार्ड भी मिले हैं। और मैंने नाटक भी किया था 1992 में अभिनव थिएटर के अंदर, जिसमें मुझे फर्स्ट अवार्ड भी मिला था। और तब मतलब इतना कंपटीशन भी नहीं था, तो अगर इंसान चाहे तो इंसान आगे भी बढ़ पाता। हालांकि आगे तो इतना मैं नहीं बढ़ पाया, मैं कोई इतना ज़्यादा स्टार तो हूँ नहीं, इतना बड़ा कोई singer भी नहीं हूँ, लेकिन फिर भी ये लोगों का प्यार है जिन्होंने कमेंट करके हमें बताया कि नहीं आप अच्छा गाते हैं, मतलब उन लोगों का प्यार था। और बस यही आपका भी मैं शुक्रिया करूंगा कि आप लोगों ने मुझे इस काबिल समझा कि आपने मेरी जो वीडियो देखी तो आज आपने मेरा इंटरव्यू करने की।
तो रुपेश भाई, ये शुरुआत कहाँ से हुई? मतलब आपको कब पहली बार लगा कि मैं सिंगिंग कर सकता हूँ, मैं आर्टिस्ट बन सकता हूँ, एक्टिंग कर सकता हूँ, थिएटर कर सकता हूँ? कब आपको लगा, कब से शुरुआत हुई?
सर, एक्टिंग का मुझे इतना शौक़ नहीं था। बेसिकली क्या था कि मेरे जो दादाजी थे वो भी गायक, अपना घर पे ही गाता थे, काफ़ी अच्छा गाना गाते थे। उन्होंने भी काफ़ी काफ़ी सारे स्टेज में, मतलब जैसे पहले बड़ी बड़ी अच्छी तरीके से रामलीलाएँ वगैरह होती थी, तो वहाँ पर भी उन्होंने वो राम भी बनते थे और कई सारे गाने भी वो गाते थे। उसके बाद मेरे फादर साहब थे, वो आज भी गाते हैं और काफ़ी अच्छा गाते हैं और स्टार मेकर पर भी उन्होंने काफ़ी सारे उनके गाने हैं जो आज भी चल रहे हैं। तो ये मैं कहूँगा कि एक हम जिसे कहते हैं कि परंपरा चल रही है। तो उन्हीं के आशीर्वाद से आज मुझे ये गॉड गिफ्ट भी था कि मैं थोड़ा बहुत जो गुनगुना सकता हूँ ऊपर वाले की जो मतलब देन थी मुझे, लेकिन हमने उसको उस तरीके से पॉलिश नहीं किया, तो उस वजह से, लेकिन फिर भी गाते हैं तो।
कमियां कहाँ रही?
कमियां सर, कहीं ना कहीं इंसान को, मतलब मैं कहूँगा कि वैसा एक प्लेटफार्म की बात करेंगे, प्लेटफार्म तो काफ़ी था उस समय, क्योंकि उस समय इतना कंपटीशन नहीं था और मुझे जिस तरह से मुझे मतलब कि मुझे कोई उस तरीके की गाइड नहीं उस समय मिली, क्योंकि मेरे फादर साहब थे, उनके भी पाँच छः बेटे थे, लड़की मतलब फैमिली थी हमारी पूरी। तो उस समय गरीबी हालत थी, तो आप समझते हैं कि सिक्सटी फाइव रुपीज़ मिलता था उसमें पैंसठ रुपये पे उन्होंने सैलरी, जब उनकी जॉब लगी तो पैंसठ रुपये में। तो बच्चे का पालन पोषण करना माँ बाप के लिए काफ़ी बड़ा मुश्किल होता है। आपको पता है कि बच्चों को हर व्यक्ति का यही एक मकसद होता है कि मैं अपने बच्चों को किस तरह से पालन पोषण करूं। अच्छी कोशिश तो यही रहती है कि अच्छा पालन पोषण उनके लिए मैं करूं। तो वो उसी मतलब उसी दौड़ में रहे। फिर उन्होंने अपना भी उन्होंने स्टडी की, वो खुद भी पढ़ लिख के पढ़े उन्होंने, फिर उसके बाद टेंथ पास की, फिर ट्वेल्थ पास की, उन्होंने कई सारी ट्रेनिंगें की है, वो जयपुर में उन्होंने की है, बॉम्बे में जाकर ट्रेनिंग की है। तो उसके बाद मतलब तमाम स्ट्रगल करके वो आज चीफ टेक्निकल पोस्ट की पर वो रिटायर हुए हैं। वो एक डॉक्टर की पोस्ट ही होती है, हालांकि सिर्फ ग्रेड सेम रहता है और सिर्फ डॉक्टर उनके साथ नहीं लगता है, लेकिन अदरवाइज़ काफ़ी सारे उन्होंने संघर्ष किया। जैसे वो हमारे क्या बोलते हैं, ये मेडिकल कॉलेज में भी लोअर ग्रेड फेडरेशन एसोसिएशन थी पूरे जम्मू कश्मीर की, वहाँ पे भी चेयरमैन रहे वो। तो उन्होंने भी काफ़ी सारा स्ट्रगल किया है। तो उनको इतना मतलब मौका नहीं मिला तब, इतनी वो सूझबूझ भी नहीं थी कि वो ज़्यादा हमें गाइड करते कि नहीं आप इस लाइन पर, पढ़ाई की तरफ ही जो उनसे हो पाता था उन्होंने किया और बड़ा किया, ऐसी बात नहीं कि नहीं किया। तो एक मतलब वक्त का भी जो तकाजा होता है, आप समझते हैं कि जो ऊपर वाले ने लिखा है वैसे ही होता है, सब कुछ वैसे चलता है।
तो ये पत्रकारिता में आना कैसे हुआ, क्या किस तरह से आप जो है इस प्रोफेशन में आ गए?
सर मैं आपको बताऊं कि मैंने ट्वेल्थ के एग्ज़ाम दिए, जब जब मैंने ट्वेल्थ के एग्ज़ाम दिए तो उसके बाद मेरे एक कुलीग थे, बड़े मेरे दोस्त थे जो जेके चैनल में शायद सर्विस भी करते थे, और उन्होंने मुझे कहा कि रुपेश, क्योंकि मुझे ना टीवी में देखता था, मुझे कैमरा चलाने का बड़ा शौक था, क्योंकि मैं देखता था कि मीडिया वाले ऐसे लगे हैं, कैमरा चला रहे हैं, इंटरव्यूज़ कर रहे हैं, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता था। और मेरे दिल में ये नहीं, रिपोर्टिंग का तो मेरे दिल में था ही नहीं, मुझे यही कैमरा चलाने का बड़ा शौक था। तो उन्होंने मुझे कहा, कहा कि रुपेश, जेके चैनल में अगर तूने काम करना तो बता। मैंने कहा ठीक है सर, अगर कोई है तो मुझे शौक है, लेकिन अभी मेरा ट्वेल्थ के पापा कह रहे हैं कि अभी पढ़ना भी है आगे जो, तो मैंने कहा साथ साथ मैं पढ़ता रहूँगा। तो वहाँ पे मेरी बात हो गई, मैं वहाँ के जो ओनर थे उनसे मिला, उन्होंने मेरे से क्या कहा ठीक है बेटा कोई बात नहीं, आप दस दिन के बाद आ जाना, तो कैमरा शैमरा जो भी होगा तो हम आपके, तो बस वही से सिलसिला मेरा चलता गया। और मेरा बस एक ही फोकस रहा, उस चैनल पे ही मेरा फोकस होगा, और दूसरी जगह पे मैं जो मेरा फोकस था वो कम हो गया, सिंगिंग को लेकर, उसको लेकर, एक्टिंग को लेकर वो कपड़ा कम हो गया, क्योंकि मेरा जो रुझान था ना, मुझे पत्रकारिता पर बड़ा था कि मैंने कैमरा चलाना है। तो उस चीज़ पर मेरा फोकस रहा। फिर मैंने काफ़ी सात आठ साल वहाँ पर काम किया और बड़ी लगन से काम किया, बड़ी मेहनत से काम किया, बड़ा कुछ वहाँ से सीखा, ऐसी बात नहीं है। तो आज बस उसी के वहीं से कुछ सीखा हुआ तो आज हमारे साथ चल रहा है वो सब चीज़ें।
हाँ, तो ये जो सिंगिंग और पत्रकारिता है, इन दोनों में से अगर आपको एक प्रोफेशन चुनना पड़े, जहाँ पे अब जिस तरह से आपकी वीडियोज़ काफ़ी ज़्यादा वायरल भी हो रही हैं, अगर आपको मौका मिलता है तो आप किसको चुनना चाहेंगे?
देखिए अरफाज जी, ये बड़ा मुश्किल सवाल आपने पूछ लिया है कि आप किसको चुनेंगे, क्योंकि अब वक्त वैसा है कि भगवान किसी को मौका देता है। कुछ मौके भी मेरे पास थे, काफ़ी सारा टैलेंट भी उसमें था। तब की मैं बात कर रहा हूँ जब तब इतना कंपटीशन नहीं था, इतना टैलेंट नहीं था, इंडियन आइडल नहीं था, सारे गामा पा इस तरीके की कोई चीज़ें नहीं आती थी। उस समय अगर मैं थोड़ा सा प्रयास करता, रियाज करता, तो आज शायद मैं भी बॉम्बे में एक अ, singer होता, वहाँ पर बैठा होता। लेकिन आज के इस दौर में अगर आप कहेंगे तो बड़ा मुश्किल है, क्योंकि हमारे, ये नहीं कहूँगा कि मैं ही गाता हूँ, आपने देखा कि कितने सारे हमारे जम्मू के टैलेंट है, कितने अच्छे अच्छे लोग गाते हैं। तो अब तो पॉसिबल नहीं होगा ना कि मैं अब एक ही लाइन singer, क्योंकि एक वक्त होता है, वो अब वक्त हाथ से निकल गया है। लेकिन फिर भी प्रयास है, कोशिश है, अगर कहीं मौका मिलेगा तो ऐसा नहीं कि हम पीछे रहेंगे, फिर भी कोशिश करेंगे, कंपटीशन करेंगे, तो जीता तो एक ही व्यक्ति है। अब ये तो नहीं मैं कहूँगा कि मैं ही गाऊँगा तो मैं ही फर्स्ट आऊँगा, पर ऐसा नहीं है, कंपटीशन है, कंपटीशन में दौड़ करेंगे, जो निकलेगा तो अच्छी बात है।
नहीं, सोशल मीडिया का ज़माना है, अभी स्टार बनने में समय नहीं लगता है। तो रुपेश जी, कुछ नमूना अपना, कुछ गाना थोड़ा हमारे व्यूवर्स के लिए।
देखिए, मैंने अभी हाल ही में दो जगहों पर मैंने इंटरव्यू किया है, तो अलग-अलग गाने जो मेरे फेवरेट थे वो तो मैंने उन्हें सुना दिए, लेकिन आज मैं आपको थोड़ा डिफरेंट बताऊंगा, जो अलग तरह से, क्योंकि कहीं ना कहीं दर्शक कहेंगे कि शायद इनको यही गाने आते हैं जो तो यही बार-बार गुनगुना रहे हैं। और क्योंकि वो इसीलिए मैंने गुनगुनाए थे क्योंकि वो बड़े फेवरेट सॉन्ग थे जिन पे मैंने प्रोग्राम किया था, जिन पे मैंने अवार्ड्स लिए थे, वो गाने मैंने वहाँ पर सुनाए थे। तो आज मैं आपको कोई और गाना सुनाऊँगा। हम्म, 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 ला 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 ला, चांद सितारे फूल और खुशबू ये तो सारे पुराने हैं, ताज़ा ताज़ा कली खिली है, हम उसके दीवाने हैं। हम्म, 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 ला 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 ला, हे हे हो हो, ला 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 ला।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, माशाअल्लाह, बहुत प्यारी आवाज़ है आपकी। तो और हिंदी में ही आप गाना ज़्यादा पसंद करते हैं या पंजाबी, डोगरी वगैरह कुछ इस तरह की भाषाओं में भी?
देखिए, ज़्यादा तो मेरा प्रयास हिंदी में ही रहा, हालांकि मैंने कभी डोगरी इस तरह के गाने गाता तो था, लेकिन बड़ा कम गाता था। तो फिर भी कोशिश करता हूँ गाने की, ताकि लोगों को ये ना लगे कि हम डोगरे हैं यहाँ के, तो हमें वो चीज़ें भी आनी चाहिए। क्योंकि जब तक इंसान प्रयास नहीं करेगा, जब तक कोई भी चीज़ के लिए काम नहीं करेगा, तो वो चीज़ उसे आती नहीं है। तो फिर भी कहीं ना कहीं हम करते रहते थे थोड़ा बहुत। जैसे एक गाना था ये, थोड़ा पंजाबी भी है और डोगरी को भी टच करता था, एक भगवान का गाना ही था। ओ गाइयां चुग कर आइयां वे, मोहे किथे गया चरगाहा। मतलब जो लोग गाइयाँ चरवाते थे, मैं आपको बताऊं कि कई लोगों को समझ में नहीं आएगा, जो एक चरगाहा होता है उसके साथ जो घूमता है, उन्हीं के साथ साथ, तो उसी के लिए ये गाना था। तो ये भगवान कृष्ण के लिए भी ये बनाया गया था। ओ गाइयां चुग कर आइयां वे, मोहे किथे गया चरवाहा। दुद्ध मक्खन दियां चोरियां करदा, कढदा सौ सौ गाल, गाइयां चुग कर आइयां वे, मोहे किथे गया चरवाहा।
ज़बरदस्त, ज़बरदस्त, बहुत प्यारी आवाज़ है।
चाहता तो मैं आपको ज़्यादा भी सुना सकता, लेकिन अरफाज जी, आपके पास भी बड़ा कम टाइम होता है और दर्शक भी कहीं ना कहीं बोर हो जाते हैं पूरा गाना, तो इसीलिए चाहता हूँ कि अगर दर्शक कोई फरमाइश कर रहे हैं तो मैं थोड़ा थोड़ा ही सुना दूँ आपको।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। और हम उम्मीद भी करेंगे और हमारी ख्वाहिश भी ये रहेगी कि आपका गाना कोई ना कोई जल्दी से जल्दी रिलीज़ हो और लोगों तक वो पहुँचे और पूरा गाना पहुँचे। तो रुपेश जी, क्या एक मैसेज आप देना चाहेंगे आम जनता के लिए कि इस तरह का स्ट्रगल जो आपको देखना पड़ा लाइफ में, या किस चीज़ की कमियां आपको खली, क्या कारण रहे कि आपको जो है पत्रकारिता की ओर जो है आना पड़ा, क्या मैसेज रहेगा?
अरफाज जी, देखिए, मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि हर एक इंसान की फाइनेंशियल बड़ी दिक्कत होती है।
बिल्कुल।
मेरे फादर साहब ने बड़ा अपने आप को, मतलब वो कोई नशा नहीं करते थे, उनका सिर्फ कोई भी किसी तरीका का ऐब उनको नहीं था, उनका सिर्फ एक ही फोकस था कि मैंने अपने बच्चों को किस तरह से उनकी परवरिश करनी है। हालांकि दिक्कतें तो बड़ी आई, लेकिन हमें कभी भी उन्हें महसूस नहीं होने दिया हमें कि उन्हें कोई दिक्कत है, क्योंकि हमें जब से मतलब हमारा जन्म हुआ है तो हमें कोई दिक्कत नहीं, हमने कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हमारे फादर साहब ने बड़ा स्ट्रगल किया है और उन्होंने बड़ी दिक्कतें देखी है और आज हम महसूस करते हैं उस चीज़ को। लेकिन मैं आपको बताऊं कि क्योंकि ये आपका सवाल था कि कितनी, आप क्या कहीं, क्योंकि आपका सवाल ये था कि कहीं आप फाइनेंशियल की वजह से तो नहीं पीछे रह गए। देखिए, मैं आपको ये वही बता रहा हूँ कि मुझे नहीं ऐसा लगा कि हमें कभी फाइनेंशियल की कमी हुई हमें, क्योंकि हमारे फादर साहब ने हमें हर वक्त जो हमने मांगा वो कहीं ना कहीं से, चाहे 10 दिन लेट हो गए, लेकिन उन्हें हमें कभी महसूस नहीं होने दिया कि कि मेरे बच्चों को कोई दिक्कत आए, कोई पैसों को लेकर, किसी भी चीज़ को लेकर, जो मांगा हमने बाइक मांगी, जब मैं टेंथ में पास हुआ तो उन्होंने मुझे बाइक लेके दी, उससे पहले गाड़ियाँ लेकर दी, हालांकि जो मांगा उन्होंने दी, ऐसी बात नहीं। लेकिन सबसे बड़ी बात थी कि एक गाइडेंस नहीं थी, प्रॉपर गाइडेंस नहीं थी कि किस लाइन में जाना है, क्योंकि तब वैसा माहौल भी, आज तो आप देख रहे हैं कि कोई केएस की एग्ज़ाम कर रहा है, कोई वहीं से बता रहा है कि आपको उस वहाँ पर ट्यूशन सेंटर पे जाना है, वहाँ पर जाना है।
गाइडेंस नहीं।
तब आप भी जानते हैं कि इतना नहीं था। और अगर हम सिटी में कहीं रहते तो हो सकता है कहीं ना कहीं इतनी अवेयरनेस होती। तो हम आपको पता है कि बावे में रहते हैं, वहाँ पर लोग भी उस तब इतने अवेयर नहीं थे और कहीं ना कहीं वहाँ पर गरीब लोग ही ज़्यादातर है, तो किसी को इतनी अवेयर भी नहीं थी। तो उस चीज़ के लिए भी मैं कहूँगा कि सिर्फ गाइडेंस की वजह से थोड़े से पीछे रह गए हैं। तो अदरवाइज़ बता दिया आपको कि पहले भी। और रहा मैसेज, मैसेज मेरा यही है कि किसी भी टैलेंट की कोई उम्र नहीं होती, किसी भी टैलेंट की कोई उम्र नहीं होती। जब भी आपके अंदर कोई भी हुनर है, आप उसे बाहर निकालें, लोगों तक पहचा पहुंचाएं। वक्त का कोई भरोसा नहीं, कब आपको कोई मौका मिल जाए और आप बुलंदियों को छू जाएं।
जी, तो रुपेश जी, आखिर में अगर आपको कोई फाइनेंसर मिलता है और आपका कोई गाना, मतलब कोई करता है कि आपको, हाँ, आप गाना गाइए, हम उसमें फाइनेंस करेंगे, तो क्या आप गाना चाहेंगे?
बिल्कुल अरबाज जी, अगर कोई मुझे कहेगा, कहेगा क्या, मेरा खुद का भी प्रयास है, मेरा एक दो जगह पर मेरा स्टूडियो में गाना भी हो रहा है, हालांकि मैं गाकर भी आया हूँ। तो हो सकता है क्योंकि उसको थोड़ा पॉलिश करने की ज़रूरत है, कहीं ना कहीं लगता है कि आने वाले दिनों में ज़रूर वो गाना पब्लिश होगा और पब्लिक के सामने वो जल्द ही वो गाना आएगा और रिलीज़ भी हम उसे करेंगे और अच्छे तरीके से उसे हम रिलीज़ करेंगे, ताकि लोगों के सामने जो पूरे तरीके से जो टैलेंट है वो भी उभर कर बाहर आए और लोगों को भी पता चले कि किसी भी टैलेंट की कोई उम्र नहीं होती। तो
चलें, मुबारक है हमारी तरफ से भी आपको।
जी, धन्यवाद सर, धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ रुपेश जी, जो कि पत्रकार होने के साथ साथ में जो है इतना बड़ा टैलेंट, मेरे को भी आज ही पता लगा है, इनके इंटरव्यूज़ जब वायरल हुए उसके बाद मेरे को पता चला, और मैंने भी चाहा कि हमारे व्यूअर्स भी जो है इनको पहचाने, जाने पहचाने, और बड़े सारे लोग होंगे जो उनको जानते पहचानते भी हैं एज अ पत्रकार, लेकिन जो इनके अंदर टैलेंट छुपा हुआ है वो बड़ा पुराना था और आज फिर से कहीं ना कहीं वो कीड़ा बाहर आ रहा है और उम्मीद करते हैं कि इनका जो गाना आएगा उसको भी आप लोग बहुत पसंद करेंगे। फ़िलहाल आप देखते रहिए news sehar India, मैं अरफाज़ अहमद डैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद उम्मुल बनीन फ्रॉम the glam closet. मैं बाय प्रोफेशन एक डॉक्टर हूँ, बट मेरा पैशन हमेशा से एक ऑल लेडीज़ स्टोर का था जो हम रन कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह अभी मक्का मस्जिद चौक भटिंडी में।
जिसके हम वजह से काफ़ी जाने जाते हैं वो हमारी स्टिचिंग है। हमारी स्टिचिंग काफ़ी सुपीरियर है और आप एक बार ट्राई करें आके, बहुत मॉडर्न कॉन्सेप्ट्स पे बेस्ड है और प्राइजेस बहुत रीज़नेबल हैं। हमारे पास हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी हर तरह का dress material, footwear, handbags, makeup, lingerie, वो सब अवेलेबल है। हमारे पास एक बार विजिट करें, I am sure आप बहुत खुश होंगे। Thank you.